यह कहानी है एक मछुआरे महेश की, जो एक छोटे से गांव में रहता था। महेश को मछलियों को पकड़ने की बड़ी आदत थी। वह हर दिन सुबह तैयारी करके समुद्र में अपनी नाव लेकर निकल जाता था। उसकी पकड़ इतनी अच्छी थी कि गांव के लोग उसे सबसे माहिर मानते थे। एक दिन जब महेश अपनी नाव लेकर समुद्र में गया, तब उसने एक बहुत ही अजीब और रहस्यमय मछली को पकड़ा। वह मछली किसी भी आम मछली से बिल्कुल अलग थी। उसके सिरे में मोती की तरह चमकते हुए तार थे और उसके शरीर पर अनगिनत रंगों की चमक थी। महेश को देखते ही लगा कि यह कोई जादुई मछली है। महेश ने उस मछली को पकड़ा और ध्यान से उसको देखा। उसने उसकी एक तार निकाली और सोचा, यह मेरे लिए कितनी भाग्यशाली है, मुझे अपनी गरीबी से छुटकारा मिलेगा। वह गांव लौट आया और लोगों को उस मछली के बारे में बताया। महेश के बदलते भाग्य की खबर जल्दी ही गांव में फैल गई। लोग उसके घर आकर उस मछली को देखने के लिए आते थे। महेश की आर्थिक स्थिति तुरंत सुधार गई और उसने एक बड़ा बंगला और समृद्धि की जिंदगी बिताने लगा। लेकिन धीरे धीरे महेश को एक गुलामी की भावना महसूस होने लगी। वह महसूस करने लगा कि उसने उस जादुई मछली से कुछ अनमोल चीज छीन ली है। रात को वह उस मछली के बारे में सोचता और उसे खुद को गरीब और बेहतरीन महसूस होता। एक रात महेश ने अपना निर्णय लिया कि वह उस जादुई तार को मछली को वापस कर देगा। उसने जल्दी से अपनी नाव तैयार की और समुद्र में वापस निकला। बहुत दूर नहीं जाने के बाद महेश ने वहीं समुद्र के ऊपर एक चमक देखी। वहां उसी जगह पर वह जादुई मछली थी। वह धीरे धीरे उसके पास गया और ध्यान से उस जादुई तार को पानी में वापस रखा। तुरंत समुद्र में चमक घेर गई और एक आवाज महेश के मन में गूंजी, धन्यवाद, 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 धन्यवाद मछुआरे। तुम्हारी ईमानदारी ने संतुलन को बहाल किया है। मेरा आभार देने के रूप में मैं तुम्हें यह छोड़ देता हूं।